हाय फ्रेंड, सौम्या किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको छेना के रसगुल्ले बनाना बता रही हूँ। छेना के रसगुल्ले बनाएं, बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बनेंगे। आप हमारे तरीके से बनाइएगा, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया बनेंगे। गर्मियों के मौसम में ज़्यादा ऑयली घी तेल का खाने का मन नहीं करता है ना, तो फटे दूध के रसगुल्ले खाएं आप, बहुत टेस्टी लगते हैं। हमारे चैनल में मोर का वेट मार्क दिया रहता है, आप इसे सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स और बेल आइकन तो ज़रूर दबाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम छेना तैयार करेंगे। ये डेढ़ लीटर दूध ले लिया है हमने, इसको गर्म होने के लिए रख दिया है। ये दूध हमारा गर्म हो रहा है, तब तक हम विनेगर निकाल लेते हैं। ये विनेगर ले लिया है हमने, इसकी हम दो चार बूंद डालेंगे। ये एक कटोरी ले ली है मैंने, इसमें पहले हम पानी डालेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। इसके बाद दो चार बूंदे हम विनेगर की डाल देंगे इसमें। ये डाल रही हूँ मैं, आप देखिए, ज़्यादा नहीं डालना है, दो चार बूंदे ही डालना है। विनेगर तेज़ होता है, काफ़ी खट्टा होता है ये। इसको थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे हम, डालते जाएंगे और चलाते जाएंगे। ये देखिए मैं डाल रही हूँ, आप इस तरीके से डालिए और चम्मच से मिलाते जाएं। इसको डालने से दूध फट जाता है और इसको डालने से भी अगर दूध नहीं फटता है तो आप इसमें एक नींबू डाल सकते हैं। एक नींबू का रस भी आप इसमें डाल सकते हैं। ये हमने सांची का फ्रेश दूध लिया है। ये देखिए, ये विनेगर डालने से भी अभी एकदम नहीं फटा है, इसलिए हम अब इसमें एक नींबू का रस निचोड़ देंगे। नींबू का रस और निचोड़ देंगे तो जल्दी फट जाएगा। इसको डाल देते हैं और बीजे अलग करके आप नींबू निचोड़ दें और इसको चला दें। ये देखिए, अब ये दूध हमारा फटने लगा है, रवीला रवीला सा हो गया है, दाने दाने से आने लगे हैं इसमें। ये देखिए, ये हमारा दूध फटने लगा है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। अच्छी उबाल आ गई है इसमें। इसको अब हम बंद कर दे रहे हैं गैस की फ्लेम को और अब हम इसको ठंडा होने देंगे। ये बहुत बढ़िया फट चुका है दूध हमारा। हमारा छेना बढ़िया तरीके से तैयार हो जाए इसके लिए अब हम इसको ठंडा होने देंगे। इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। एक दो घंटे के लिए ठंडा होने देते हैं।
ये देखिए, हमने इसको एक दो घंटे अच्छा ठंडा होने दिया तो कितना बढ़िया इसका छेना जम गया है। ये देखिए, दिख रहा है ना अलग ही रवीला रवीला सा। चेक कर लेते हैं हम। ये देखिए, कितना बढ़िया छेना जम चुका है इसका। ये देखिए, मैं हाथ से इसको मिस के बताती हूँ। ये देखिए, अच्छा रवीला सा जम गया है। हमें ऐसा ही छेना चाहिए फटे दूध के रसगुल्ले बनाने के लिए। अब हम इसको छन्नी में छान लेते हैं। छन्नी से छान लेंगे हम। इसका पूरा छेना ऊपर रह जाएगा। ये देखिए, खाली कर लेते हैं इसको। ये देखिए, पोंछ के निकाल ले रहे हैं हम। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा छेना बना है। ये हमने निकाल लिया है। इसका आप पनीर भी जमाए, बहुत बढ़िया पनीर जमेगा। इसको साइड में कर देते हैं हम और अब इसको हम धो लेंगे। अब इसमें हम पानी डाल देते हैं। थोड़ा सा पानी डालकर धो लेंगे हम इसको, तो इसमें जो भी खटाई है वो निकल जाएगी। इस पे हमने विनेगर, नींबू का रस डाला था ना, तो ये खट्टा हो जाता है, थोड़ा सा खटाई का अंश आ जाता है इसमें। इसको अच्छे तरीके से हाथ से धो ले रही हूँ मैं। ये देखिए, अच्छा दबा दबा के इसका पानी निकाल दे रहे हैं हम। ये देखिए, इस तरीके से दबा लें आप, ये पूरा पानी अच्छे तरीके से निथर जाए। अच्छा, एक गिलास पानी डाल के हमने धो लिया है इसको, दबा लेते हैं, इसका पानी पूरा निकाल ले रहे हैं। आप चाहें तो थोड़ा सा टेस्ट भी कर लें कि इसमें खटाई तो नहीं है। आप टेस्ट भी करके देख सकते हैं। एक छन्ने का हम कपड़ा ले रहे हैं, मोटा लट्ठे का लिया है हमने कपड़ा। अच्छा, इसमें ये छेना डाल दे रही हूँ मैं। ये देखिए, ये इसको खाली कर लिया है। अब ये कपड़े में हम अच्छे तरीके से दबा दबा के इसका पानी निकाल लेंगे। इस तरीके से पोटली बना लें और हथेली से, उंगलियों से अच्छे से दबा दबा के इसका जो भी पानी सा है इसका निकाल लें। ये देखिए, मैं दबा रही हूँ, आप इस तरीके से अच्छे तरीके से दबा लें, बढ़िया सूखा सा पनीर हो जाएगा हमारा। ये देखिए, ज़्यादा पानी सा ना रहे, बस इसमें इतना दबा लें। ये देखिए, हमने दबा लिया है अच्छे तरीके से इसको। इसी तरीके से दबाएं आप, थोड़ी मेहनत लगती है लेकिन बढ़िया हमारा छेना तैयार हो जाता है। इसी तरीके से निकालें आप अच्छे से निचोड़ के इसका पानी। और आप चाहें तो अब इसको छन्नी के ऊपर रख के कुछ वज़न सा रख दें, तो इसमें जो भी अंश रहा आएगा पानी का वो निकल जाएगा। वैसे तो हमने अच्छे तरीके से दबा लिया है। मैं आपको एक तरीका बता रही हूँ कि आप पनीर भी जमाएं तो इस तरीके से पोटली बना के रख दें और वज़न रख दें उसके ऊपर, तो उससे क्या होता है, इसका जो पूरा पानी अच्छे तरीके से निथर जाता है और दबाव के कारण पनीर भी अच्छा जमता है।
ये छेना तो हमारा तैयार हो गया है, लेकिन इसका बचा हुआ जो भाग है, आप इसका उपयोग कर सकते हैं। ये देखिए, इसमें खटाई का अंश तो रहता ही है। आप इसे ढक के रख दें एक दिन और दूसरे दिन आप आप इसका प्रयोग मही के रूप में करें। बहुत बढ़िया कढ़ी भी बनती है इसकी। अब हम रसगुल्ले की चाशनी तैयार करेंगे। एक बर्तन ले लिया है, इसमें हम तीन ग्लास पानी डाल देंगे। ये दो ग्लास हमने डाल दिया है, ये तीसरी ग्लास, तीन ग्लास पानी हमने ले लिया है फ्रेंड्स। अब इसको हम उबलने के लिए रख देते हैं, गर्म होने के लिए रख देते हैं हम पानी को। गैस पे रख दे रही हूँ मैं इसको। ये पानी हमारा उबलता है, गर्म होता है, तब तक हम छेना को निकाल लेते हैं, तैयार कर लेते हैं छेना को हम। निकाल ले रहे हैं कपड़े में से इसको, निकाल लेते हैं, साफ कर लेते हैं अच्छी तरीके से इसको। अब ये छेने को हथेली से अच्छी तरीके से मिस लेंगे। इसको अच्छे तरीके से हमको पोटना है, अच्छी हथेली से रगड़ रगड़ के हम इसको मिस लेंगे। ये और भी ज़्यादा हल्का हो जाएगा और इसमें जितने दाने दाने से है ना रवीले से, ये बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। आप देखिए मैं इसको पोट रही हूँ, आप इस तरीके से पोट के तैयार कर लें। इसको कम से कम पाँच सात मिनट हमको लगातार अच्छे तरीके से हथेली से रगड़ना है। आप जितना इसको रगड़ेंगे उतना अच्छा ये चिकना हो जाएगा और इसमें बिल्कुल भी रवीलापन नहीं रहेगा। ये देखिए, इसको अच्छा हथेली से रगड़ रहे हैं हम तो ये कितना सॉफ्ट हो गया है, इसका रवीलापन कम हो गया है। ये देखिए, उंगली में लेके मैं चेक कर रही हूँ, ये अच्छा मिस लिया है हमने। इसको जितना हम हथेली से रगड़ते हैं उतना अच्छा सॉफ्ट हो जाता है। ये पानी भी हमारा उबल गया है। मेजरमेंट के कप से एक कप शक्कर डाल रही हूँ मैं, बड़ा वाला कप लिया है हमने। ये शक्कर डाल के हम चला लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं अच्छे से इसको। ये देखिए, ये शक्कर इसकी घुल रही है। इसमें अब हम दूध डाल देंगे। थोड़ा सा दूध डालेंगे हम, मात्र दो टेबल स्पून करीब दूध डालेंगे। दूध डालने से इसमें शक्कर की जो भी गंदगी होगी वो ऊपर आ जाएगी। ये देखिए, मैं निकाल रही हूँ चम्मच से, ये ऊपर आ गई है ना, पूरी जम गई है। इसको चम्मच से ऊपर से निकाल देते हैं। इस तरीके से साफ कर लें ऊपर की सारी गंदगी। और ये छेना भी हमारा तैयार हो गया है, अच्छे तरीके से मिस लिया है हमने। ये देखिए, और ये अच्छा हल्का हो गया है।
ये टेबल स्पून से टू टेबल स्पून हम अरारोट मिला रहे हैं इसमें। आप अरारोट की बजाय इसमें मैदा भी मिला सकते हैं। मैंने टू टेबल स्पून अरारोट मिला लिया है इसमें और अब इसको अच्छे तरीके से मैश कर लेते हैं। इसको अच्छे से हथेली से रगड़ लेंगे, मिला लेंगे हम। अच्छी तरीके से हथेली से रगड़ लें, एक सा कर लें। अच्छा एक सा तैयार कर लिया है हमने इसको रगड़ के। ये देखिए, ये हमारा छेना अच्छा सॉफ्ट तैयार हो गया है। चाशनी चेक कर लेंगे, एक छोटी सी गोली बना के पहले चेक कर लें, ये नीचे डूब तो नहीं रही है। और बना बना के डालते जाएंगे हम इसमें, गोल गोल गोली बना के डालते जाएंगे छेना की। साइज आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, छोटा बड़ा जैसा आपको चाहिए। मैं मीडियम साइज के बना रही हूँ, लेकिन एक एक करके डालेंगे, इकट्ठे नहीं डालेंगे। ये देखिए मैं डाल रही हूँ एक एक करके। ये रसगुल्ले डालते वक्त आप गैस की फ्लेम धीमी रखें, तेज़ नहीं करें। ये 10 से 12 रसगुल्ले हमने इसमें डाल दिए हैं। ये देखिए थोड़ी स्पेस हमको छोड़ना है, ये फूलेंगे। 2-3 मिनट ढक कर बफाएं, फिर आप ऐसे ओपन ही बफा सकते हैं। बफने देंगे हम इनको धीमी आंच में पहले, फिर हम इसको चेक कर लेंगे। ये देखिए, ये हमने इनको बफने दिया धीमी आंच में, तो कितने बढ़िया ये फूल के ऊपर आ गए हैं। और ये देखिए ना ये फूट रहे हैं ना टूट रहे हैं। ये गैस की फ्लेम तेज़ कर दी है हमने, तेज़ आंच पे बफा लें इनको। 10 मिनट में आराम से बफ जाते हैं। ये हो चुके हैं, निकाल लेते हैं हम। एक एक करके निकाल रही हूँ मैं इनको, टूटे ना। बाकी के रसगुल्ले भी हम इसी तरीके से बना लेंगे। ये देखिए आप कितने बढ़िया रसगुल्ले हमारे बने हैं। ये निकाल लिए हैं हमने। ये बाकी के बचे हुए रसगुल्ले भी एक एक करके डाल देंगे हम और इनको ढक देंगे। इनको बफने देंगे 3-4 मिनट, उसके बाद चेक कर लेंगे। ये देखिए हमने गैस की फ्लेम तेज कर दी है और तेज आंच में भी ये बफ रहे हैं और टूट भी नहीं रहे हैं। कितने अच्छे तरीके से हो गए हैं ना हमारे रसगुल्ले। गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं। ये देखिए बढ़िया फूल गए हैं, तैयार हैं हमारे रसगुल्ले। कितने बढ़िया बने हैं, हो रहा है ना देखते ही मन खाने का। दूध फट जाता है तो उसमें विनेगर डाल के फाड़ लें और अच्छे तरीके से और बनाएं छेना के रसगुल्ले। अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करें फ्रेंड्स। पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।